हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो मेरे चैनल पे ये कश्मीरी आलू की रेसिपी जो मैं आप लोग के साथ सोची थोड़ा शेयर कर लूँ। तो इसके लिए मैंने छोटे-छोटे आलू को बॉईल कर लिया है और उसमें थोड़ा सा कर्ड डाल दिया है और इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसमें फूड कलर मैंने डाल के इसे अच्छे से मिला लिया। आप इसमें नमक मत देना, बस इसे अच्छे से मिला के और आप तुरंत थोड़ा देर रख सकते हो, लेकिन मैंने रखा नहीं। और कॉर्नफ्लावर डाला थोड़ा सा इसलिए क्योंकि वो बाइंडिंग अच्छा ले। मुझे इसमें फ्राई करना था बट मैंने रॉन्ग चढ़ा दिया, इसलिए मैं इसमें फ्राई करूँगी, इसमें फ्राई होगा और उधर मैं मसाला भी भून लूँगी। इसलिए मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, आप देखो ये पूरा चीटा दे रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको डाल के अच्छे से फ्राई कर लो। आप इसको धीमे आंच में फ्राई करना, ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, मतलब फ्राई हो जाए इस तरीके से, ठीक है। तो ये इधर फ्राई हो रहा है, तब तक मैं यहाँ पे मसाले रेडी कर लेती हूँ। तो इसके लिए मैं जो है थोड़ा सा इसमें रिफाइंड डाली हूँ। आप इसको रिफाइंड में ही बनाना, ना, ना कि ये सरसों के तेल में। आप इसमें मैंने एक, एक से डेढ़ ओनियन इसमें लिया है, आप इसे फ्राई कर लो अच्छे से। और उसके बाद ये इसके जो मेन मटेरियल होता है जैसे काजू और खीरा का बीज, अगर आपके पास नहीं है तो काजू और आलमंड भी रख डाल के आप कर सकते हो, ठीक है। और इसके साथ आप इसमें दो टमाटर मैंने डाला है इसका ग्रेवी बनाने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख रहे हो, इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी, अच्छे से पीस लूँगी। उसके बाद ये मटेरियल आप देखो कि मैं दोनों एक साथ कर रही हूँ, ठीक है। तो ये मेरा ऑलमोस्ट एक बार का ये फ्राई हो चुका है। फिर दूसरी बार मैं भी डाल के उसे फ्राई कर रही हूँ। और यहाँ पे मेरा ओनियन भी हल्का ब्राउनिश चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसमें ही थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट, आप चाहो ना तो उस मसाले में ही गार्लिक और पेस्ट, जिंजर और गार्लिक डाल सकते हो। मेरे पास पेस्ट था इसलिए मैंने उसमें डाला, और थोड़े से नमक डाल के कि वो सटे ना इसलिए, ठीक है। तो ये ग्राइंड किया हुआ मसाला मैं धीरे धीरे इसे मिला ले रही हूँ और ये मैं सारा ही इसमें डाल दे रही हूँ, ठीक है। वो सटने ना लगे इसलिए मैं उसी हाथों से जल्दी से इसे बनाने लगी, ठीक है। इसमें थोड़ा सा पानी जो बाकी बचा मसाला उसको अच्छे से मिला के उसमें डालो। और उसके बाद इसमें ना आप जो जो मसाला, मैं इसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा सब्जी मसाला, आप जो भी सब्जी मसाला आप डाल सकते हो। मेरे पास किचन किंग था तो मैंने उसे ही डाला है, ठीक है। तो इसे सॉल्ट टू टेस्ट, आप जितना टेस्ट देखते हो, देख मतलब कर रहे हो आप वैसे डालो, ठीक है, उसे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मुझे थोड़ा सा मसाला और लगा तो इसलिए मैंने डाल दिया फिर से, और थोड़ा सा पानी डाल के और इसे आप जो है ना आप लोग ढक ढक के, कोई भी मसाला को अगर आप ढक के फ्राई करोगे ना तो काफ़ी अच्छा होगा मसाला। वो जब तक तेल नहीं ना छोड़ दे तब तक आप मानना नहीं कि मसाला हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें थोड़ा सा मैंने मलाई डाला है। अब कश्मीरी आलू है तो उसमें एक्सपेंसिव तो लगेगा ही ना, मतलब टेस्टी मटेरियल डालो तो। मुझे नमक थोड़ा कम लगा इसलिए मैंने थोड़ा सा और डाल दिया, आप स्वाद अनुसार आप डाल सकते हो। ये ग्रीन चिली ऊपर से डालो, उसका टेक्सचर और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। देखो मेरा मसाला ऑलमोस्ट फ्राई हो चुका है, आप देख रहे हो कि उसका कलर भी चेंज आ रहा है। थोड़ा सा इसमें आप दूध डालो, क्योंकि कुछ शाही टाइप का बनाओ ना तो टेस्ट दूध मलाई ये सब जाएगा ही जाएगा, ठीक है, थोड़ा हेल्दी है, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा आलू भी फ्राई हो चुका था, थोड़ा कम पड़ गया, मसाला मेरा ज़्यादा हो गया, बट कोई नहीं, मैं बाद में उसे फ्राई करके डाल दूँगी। और इसमें कस्तूरी मेथी को डाल दिए। आप देखो कि ऑलमोस्ट मेरा रेडी हो गया है और दिखने में भी और टेस्ट भी बहुत अच्छा लग रहा था। आप ज़रूर ट्राई करना। अगर आप वीडियो को पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thanks for watching.
मसाला डोसा।